मसान क्या होता है, मसानी माता कौन सी होती है, और मसान का इलाज क्या है और किस प्रकार से आप मसानी से छुटकारा पा सकते हैं, कैसका कोई पर्मानेंट इलाज है, कैसे इसको श्यांत करें सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इस वेडियो के माद्यम से दिये जाएंगे तो व मसानी से छुटकारा दिला सकता है शांत कर सकता है परन्तू कोई भी वी दी क्रिया करने को तयार नहीं क्योंकि लोगों को ये लगता है कि मसानी उतारने की लिए बड़े से बड़ा भूगा में देना पढ़ेगा, हमें शिम्सानों में जाना पढ़ेगा, साधनाए करने पढ़ेंगी, पहले तो बात करेंगे हम लक्षणों के जिन लोगों के अचानक से मसान उनके उपर छोड़ दिया गया, और सीने में, सिर में, या कहीं पे भी दर्द होने लग जाता है स्पेशली पेट में अगर किसी के दर्द होता है तो ये जो है मसानी क्रिया जिन लोगों ने खूँन मास इत्यादी इनको दिया हुआ हो पहले उनके खुद के गलत कर्मों से उनके साथ ये छिट जाती है शक्तियां और उनकी जिंदगी बरबाद कर देती है यानि कि किसी भी प्रकार के अगर वो कोई भी क्रिया कर ले कोई भी जाप साधना कर ले तो उनका ये पीछा नहीं छोड़ती है प्रंदू अगर मीठे जल का एक गिलास चाहे आप एक साफ गिलास पाने में चीनी के दाने डालिए चाहे गूड डालिए चाहे शक्र कोई भी मीठा पदार था आप उसमें डाल सकते हो और उसको मीठा करके रोगी के सिर से साथ बार उसार के कई बार हम बताते हैं जो अपने में गेट के पिलर होते हैं उन पे माता चुगान वाली का नाम लेकर के माता मसानी का नाम लेकर के माता चुराहे वाले शितला का नाम लेकर के आप धार डालिए कहें माजोडे से यह धार में आपके नाम की दे रहा हूं या दे रही हूं इसे कृपकर के स्विकार करे और जो भी मसान बादा बूत बादा मेरे शरीर पर बुरा प्रभाव डाल रहे हैं कृपकर के उसको शांत करे कुछी पलों में आप देखिएगा कि उसको आराम मिलना शुरू हो जाता यानि कि शांती मिलती है किसी में चिड़-चिड़ा पन बहुत जादा आजाता है चिड़-चिड़-चिड़-चिड़-चिड़ हमेशा कोई व्यक्ति छोड़ी-चोटी बात उपर और स्पेसलि जब भी आप कोई भगवान की पुझा पाट की बात करते हैं कोई धर्म-कर्म की बात करते हैं तो अना धार डालने से शान्त हो जाती है परंतु क्योंकि चुराहे में अगर आप रोग उतार के डालते हो तो चुराहे से दिन बबर बच्चों का बहुत सारी औरतों कादमियों का आना जाना रहता है तो क्यों किसी के उपर बुरा तंटर किया जाए तो अपने में गेट के जो पिलर होते हैं बाहर की तरफ अंदर की तरफ नहीं डालना आपको यह यह बाहर की तरफ डालना होता है उनका नाम लेकर के उनको मीठा जल अरपन करें मीठे जन से मत्र एक गिलास जन से ये शान्त हो जाती है अब आप ये सोचोगे कि ये शान्त हो जाती है इसकी काट हो जाती है काट नहीं होती इसकी इसकी काट करने के लिए आपको हवन करवाने पड़ते हैं स्वैम से आपको थोड़ा बहुत पोजापाट जाप सिद्धी शुदता रखनी पड़ती है मानते हैं जिन बच्चों पर मिसान प्रियोग होता है उनका बक्ती में मन नहीं लगता और अगर बाइचांस किसी के कहने से या किसी से मोटिवेट हो करके कोई थोड़ी बहुत बगती करता है या फिर उनके नाम पर चलने की कोशिस करता है तो कहीं ना कहीं उनको जो है एक दिन में दो दिन में उनका जो मनोबल होता है वो गिर जाता है यानि कि वो नहीं कर पाते हैं पूजा पाट और फिर नोंकर यह लगता है कि हमसे तो शक्ति रूष्ट है हमसे नहीं माननेगी फिर सिलसिला शुरू हो जाता है बक्तों के पास चोक्यों में जाने का और चो कियों पर जाते हैं तो बहुत सारे ऐसे बक्ते बैटे हुए हैं जो इस चीज़ का आप से मोटा पैसा वसूल कर लेते हैं यानि कि कुल मिलाकर कई रोग लगाये ही आपको बरबाद करने के दिये जाता है कहीं लोगों कि स्वैम की गलतियों से रोग उनको छिड़ जाता है यानि कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं किसी भी अनजान यानि कि जो गुरु के रूप में गुरु घंटाल उनको गलत बोग दे देते हैं यानि कि कहीं न कहीं तामसिक भोग पर शक्तियों को चला देते हैं अब जिस शक्ति ने खून या मास का भोग ले लिया वो शक्ति फिर जो सात्विक और फूजने योग्य शक्तियों में नहीं आती वो शक्ति तो बूरा करने वाले ही शक्तियों में आती है तो जो लोग इस तरह की हरकते करते हैं कि एक चुराहे में ये चीज डाल दी, शमसान में ये चीज डाल दी और कहीं लोगों को तो यहां तक देखा गया है कि घरों में ही वो ये भोग दे रहे हैं किसी के कहने पे अब क्या हुआ कि पहले से उनके घर में कोई शक्ति सुद और सात्री की रूप से चलती थी अब उनको कोई डोक्टरी बिमारी हो गई, कोई थोड़ा बहुत उनके अंदर कोई सवारी आने लग गई, कोई पेशी आने लग गई अब हो बगतों के पास जा रहे हैं, बगतों को इलाज का पता नहीं है, उन लोगों को बठका दिया गया और तामसिक रूप में उनकी शक्ति को चला दिया है, जिससे क्या हुआ कि उनकी शक्ति अशुद हो गई उन से रूष्ट हो करके अब हो चाहे कितने भी पूजा पाट कर ले मंतर जाप कर ले गुरुदारन ले ले तो वो शक्ति जो है उनको शांत नहीं हो पा रही तो इसके लिए आपको क्या है माता शीतला और माचुराय वाली की सेवा करनी पड़ती है उनको बीठाना पढ़ता है विरास मान करना पढ़ता है उनके नाम के बोग परशाद और यह मीठे जल का गिलास जो आमने बताया है यह प्रती दिन डाले एक 40 दिन का संकल प्ले करके अगर आप माता को सेंच देते है नहीं के बाहर भी गेट के बाहर भी 30 दिन लगा तार जि पासा नहीं आ रहा है बुज़ुर्गों के द्वारा बताए गए टोटके है परंतु किया आज की पीडी इन पर विश्वास नहीं करती है उनको बड़े तंत्र चाहिए बड़े जाप और बड़े मंत्र चाहिए ऐसा नहीं होता अपनी सोच को बदलो और साधना से सिद्धी से सेवा के भाव पे आ टाइमिंग में एक ही टाइम पे नियम का पक्का होके ये सिर्फ मेटे जलका गिलास उनको देना है अगर आप 41 दिन लगा तार ये काम कर लेते हैं तो आपको मसानी शक्ति से निश्चे ही छुटकारा मिलेगा जो आदमी 100% इससे पीडित था वो उसकी घट करके बहुत ही क बक्ति में मन लगेगा अपनी बगवान की बक्ति करिए जो बची कुछी 20-30% बादा है वो आपकी बक्ति से रिमोव हो जाएगी क्योंकि इसने जो आपके घर के अंदर तामसिकता फाला रख्या नकारातमकता फाला रख्या जो बुरे खयाल आपके अंदर है वो चीज जो और सब्सक्राइब जरूर किया करें क्योंकि आपके साथ साथ अन्य लोगों का भी बला हो जाता है वीडियो शेयर करने से क्या होता अगर किसी के साथ इस प्रकार के लक्षन हो रहे हैं तो आप में एक दूसरे का बला जरूर कर देना चाहिए तो सभी को जामाता की मातारा इस सभी का कल्यान करे सभी के अंधन के बंडार बरे